हेलो एवरेवन विल्कम बैक टो मैं चैनल स्वागत करती हूँ मैं अपने इस चैनल खुशी शी हो गया पर आपका तो आज की इस वीडियो में आपको टैटल से पता चल गया होगा कि इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हूँ यह परपल का हॉल तो जितने भी मैंने समान परशेज किया है जितने भी मेकप के प्रोडक्स इसमें सारे मेकप के ही प्रोडक्स है मैंने स्कीन केर कुछ ने लिया है तो जितने भी मेकप के प्रोडक्स है वो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो अगर आपको लेना होगा तो उस लिंक पर आप क्लिक करके इसको पर्चेज कर सकते हैं और जितने भी मुझे प्राइज में मिले हैं वो मैं स्क्रीन पर आपको दे दोंगी वन बाइवन तो चले अब वीडियो अपना शुरू करते हैं तो अगर आप मेरे चानल पर नहीं आये हैं तो चैनल को बिना सब्सक्राइब क से देरी के वीडियो सुरू करने से पहले एक चीज में आपको यहां बता दू कि मैं जश्ट अभी वन इयर कंप्लीट करने वाली हूं अपने यूटूब जर्णी यूटूब के साथ मेरा एक साल का जो कनेक्शन है वो जश्ट अभी कंप्लीट होने वाला है तो अपना जो यूटूब के साथ वन इयर का तो अगर आपके मन में भी कुई सवाल वगेरा होंगे तो आप इस वीडियो के नीचे कॉमेंट डाम जरूर करेगा मैं कुछिस करोंगे कि आपके जितने भी कोश्टेंस हैं वो उस वीडियो में कवर अप कर लू बहुत खुशी है मुझे इ जिसमें से एक आपको मिल जाती है यह हाइलाइटर और दूसरा है यह ब्लस जो इस तरीकी की पैकेजिंग में आती है आपको तो मैं सूच रही थी कि इस पर में एक अलग से वीडियो शूट करूँगी इसलिए क्योंकि बहुत सारे जो लोग है वो यूटूब पर आकर सर् जो से परेटली ब्लस और हाइलाइटर तो उस वीडियो में मैं इसके जो डेटेल्स है वो सारे कवर पकरऊंगी तो बस अभी मैं आपको तो कहा देती हूँ मैंने यह एक अन्वाइविदी के ब्लस लिये है और एक आयलाइटर लिये है तो चले नेक्स्ट मैं आपको बतात तो मैंने इसको separately लिया है I think मैंने सोचा था ना कि एक NYB के makeup look करूंगी जिसमें होगा one brand makeup tutorial तो इसलिए मैंने जो है वह NYB के सारे product purchase किये हैं तो इस तरीके से यह eyeshadow की जो cute packaging है आप देख सकते हैं बाहर से इस तरीके से आपको बहुत ही cute packaging है मुझे बहुत अच्छी लगी इसकी packaging और चले आपको switches दिखा दू मैं तो switches भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है इस तरीके से आपको दिख जाएगा देखे कितने अच्छी switches भी है इसके और बहुत अच्छा है नेक्स्ट मैंने यहां लिया है NYB का runway radiant powder compact सो कुछ इस तरीके से आपको order packaging में रिसीव होती है तो चले अब इसको मैं open करके दिखाती हूं आपको तो इस तरीके से आपको powder मिल जाती है तो अगर आप इसमें shades और भी थे available तो जो भी आपकी skin tone है आप उसके according जह है वो shade टिक करिएगा उससे लुक बहुत अच्छा आता है तो बात कुरू अगर sponge की तो यह मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई क्योंकि इस price range में जो other brand है वो बहुत अच्छे sponge दे रहे हैं आजकर सो sponge मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा fragrance अच्छी है इसकी अच्छा comment down करना आभी fragrance lover हो या नहीं हो क्योंकि मैं कोई भी चीज पर चीज करती हो ना मैं तो चाहे वो compact हो या फिर skincare product हो या फिर कुछ भी हो मैं उसमें fragrance जरूर देखती हूं कैसा है कैसा नहीं है और क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है fragrance इस तरीके से आपको मिल जाती है यह compact तो इसमें जो मैंने शेड लिया है वो लिया है टू फेर बिगन तो इसका जो प्राइस है वह 199 है तो आफ में क्या मुझे मिला था वो मैं स्क्रीन पर mention कर दोंगे आपको तो नेक्स्ट वाइन लिया है एन वाइबी का यह काजर जो इसकी प्राइस है मर्प प्राइस है 90 दो इस तरीके से आपको मिल जाएगी तो यह जो है वह वॉयट है तो मैं दिखा देंडियु हूँ अपने यह कलर देख सकते हो आप वाइट जो कलर है वह बहुत अच्छा ऊफर करके आया है और संथिंग इस पार्कल टाइप का है ये सो मैंने अभी तक कोई वाइट का जर परचेज नहीं किया था और यूज भी नहीं किया था तो जश्ट फोर ट्राइल क्योंकि अफॉर्डवल प्राइज में था इसलिए मैंने इसको ले लिया जश्ट फोर ट्राइल देखते हैं कैसा वर्क करता है ये सो आप मेकप वीडियो में मेरे जरूर इसका देखेगा मैं जब इस्तवाल करूंगी सो उसमें मैं आपको बताऊंगी कि ये कितना अच्छा है और कितना नहीं सो अवराल मुझे ठीक लगा प्राइस बाइस तो जस्ट मैंने पिक कर लिया इसको तो नेक्स्ट मैंने यहां लिया है यह एनवाइबी खाई-Liner जो 6mm की कॉंटिटी में है तो इस तरीके की आइलाइनर है तो इनके आइलाइनर के जो कलेक्शन है प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छे हैं सो मैंने इसमें का यह लिया है तो इस तरीके से आपको मिल जाते हैं यह तो इसकी जो आप जुरत नहीं है बहुत अच्छा यह ब्रस है तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ब्रस है आपको मिल जाती है तो यह भी अफॉर्डवर प्राइज में था तो मैंने ले लिया तो चले नेक्स्ट अब हम बात करने वाले हैं अपने इस एनवाइबी के ही प्रोग प्रा फॉर्मुला है वह बहुत अच्छा लग रहा था तो मैं एक लेकर के ट्राय करना चाहती थी कि कैसा इसका कवरेज है और जो भी यह करेक्टिंग का काम अच्छे से करता है यह नहीं करता है तो चले इसकी जो प्राइज है वह 249 है तो आफ में मुझे क्या में विला वह मैं कि आप दोंगी तो अभी तो मैं यूज करके नहीं दिखाऊंगी तो नेक्स वीडियो में आपको यूज करके इसका रिव्यू दे दूँगी कि आप ले सकते हो या नहीं ले सकते हो और यह कितना वर्क करता है सो नेक्स मैंने यहां पर लिया है Faces Canada का Wedless Stay Matte Compact 20 C Butter जो इस तर के कि अगर सेल आएगे ना तो मैं जो स्कीन केर के प्रोडक्ट है वो लेना बहुत ज़्यादा पसंद करूंगी यह मुझे बाइवन गेटवन फ्री में मिला था मतलब इस पर इस कॉंपक्ट पर मुझे यह फॉंडेंशन फ्री में मिला था यह है फेजिस कैनेडा का ही वेट हुर्ण इसकी बहुत अचही है इस तरीके से इसकी पैकेजिंग है और रहत क्यूट लग रही है यह तो इसके साथ आपको यह घोड़ा फेल कहला हैंए चलिए अब मैं इसको open करते हूं इसके साथ आपको mirror मिलता है mirror भी काफी अच्छा है mirror में नहीं दिखाऊंगी अदरवाज आपको मेरा setup फिर से दिख जाएगा सो यह इसमें sponge मिला है तो बात करूँ sponge की तो ठीक है overall ठीक है sponge और इस पर आपको faces canada का mark भी मिलेगा तो आप ले सकते हो आपको यह लेना होगा तो इसमें भी आप अपना shade चूच करके ही लेना तभी जो है कोई भी चीज work करती है अच्छे से तो इसकी भी smell मुझे बहुत है तो next मैं दिखाती हूं आपको compact यह foundation जो मुझे मिली है buy one get one free में तो चले इसको open करते हैं इसको मैंने unboxing भी नहीं की रखी है इस foundation का जो price है वह 199 है तो इस तरीके से आपको यह मिलती है तो इसमें मैं आपको बता देती हूं यह currently free product है यह एनवल पर टेस्टेड नहीं किया गया है इस foundation का क्या work है सबसे पहले मैं वह आपको बता देती हूं तो सबसे पहले तो यह dermatologically tested है और उसके बाद यह आपकी skin पर बहुत अच्छे से blend हो जाती है और दिन एक आपकी जो skin है वह comfortable और light weight feel करती है और यह natural और natural finish देती है यह और यह suitable for all skin type है तो इसमें भी sets थे वह अपने sets के अनुसारी आप लीजेगा और यह इसकी जो price है वह 199 है और यह 18 ml में आपको receive होती है तो packaging कुछ इस तरीके की है इसकी तो इस तरीके से आपको foundation मिल जाती है और इसकी मुझे एक चीज़ अच्छे नहीं बहुत जादा यह thin है तो आप देख सकते हो बहु जाए नहीं चल पाएगा क्योंकि मैंने बहुत सारी चीज़े अल्रेड़ी अप्लाइ कर रखी है तो blend होने में भी मतलब जो पतली thin चीज़े रहती है वह blend होने में आपको थोड़ी सी problem create करती है और जभी आपको foundation वगेरा लो तो हाथ की जो blending है वह एक अलग हो जाती है पर जिसमें नहीं है तो आप देख सकते हो blend तो बहुत अच्छे से हो गई है तो blend अच्छे से हो गई है बट इसका जो texture है वह काफी thin है तो यह मुझे उतना पसंद नहीं आया आज की जो haul वीडियो है वो आपको अच्छी लगी होगी तो अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज एक like कर देना और family friends को साथ share कर देना ताकि उनको भी लेने में यह हो जाएगी help तो चलिए अब मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक रखे अपना ख्याल और चुकि जो मेरी वीडियो है वो 2022 का first वीडियो है so again आपको happy new year और बहुत सारा आपना रखे ख्याल तक तक मिलते हैं अपने next वीडियो में बाई बाई